Guys welcome back myself S K Agarwal और सेकंड ग्रेड के जो एग्ज़ाम अभी चलने वाली है 21 तारीख से तो उसके जो एडमिट कार्ड है वो जारी कर दिए गए हैं। अगर कोई भी स्टूडेंट जो सेकंड ग्रेड की प्रिपरेशन कर रहे हैं आरपीएससी के तहत, राजस्थान आरपीएससी के तहत तो अपने जो एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड कर सकते हैं। खास तौर से जो ग्रुप ए के अंदर जो कैंडिडेट्स आते हैं, उनके लिए जो एडमिट कार्ड है वो जारी कर दिया गया है। यहाँ पर देखो अपन ऑफिशियल वेबसाइट की बात करते हैं आरपीएससी की तो यहाँ पर भी इन्होंने लिंक जो है वो डाल रखा है इस प्रकार से कुछ। लेकिन जैसे अपनी साइट के ऊपर जाते हैं तो कुछ एरर भी दिखाता है और कई बार हो सकता है साइट ओपन भी हो जाए। लेकिन इस मेथड के थ्रू आप जाओगे तो हो सकता है आपका टाइम कंज्यूमिंग मेथड है, इसमें टाइम लगे आपके पास। लेकिन जैसे ही आप अपनी जो एस एस ओ I D है इसके थ्रू आप जाते हो तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से जो फर्स्ट जो आएगा ये click here to know your district location, आप जैसे ही इस पर क्लिक करोगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस है वो आपके सामने आएगा। यहाँ पर आप इस ऑप्शन पे जाओगे गेट एडमिट कार्ड, आप जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करोगे तो कुछ इस प्रकार का जो इंटरफेस है वो यहाँ पर अपने पास में क्लिक होगा। और जैसे आप अपना जो एप्लीकेशन एंटर करते हो और सिलेक्ट डेट ऑफ बर्थ करते हो तो आप यहाँ से आपको मिल जाएगा। देखो कुछ कैंडिडेट्स के सवाल थे कि हमारे जो आपको एडमिट कार्ड है वो कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देगा, यहाँ कुछ इस प्रकार से। तो यहाँ से देखो आप काफ़ी स्टूडेंट्स का ऐसे सवाल हैं कि भाई जो हमारा एप्लीकेशन आईडी है वो हमारे पास नहीं है, तो एप्लीकेशन आईडी कहाँ से प्राप्त करें हम। तो यहाँ पर देख सकते हो आप अपनी एप्लीकेशन आईडी, तो यहाँ पे अपनी जो एप्लीकेशन व्यू करके यहाँ पर आप अपने देख सकते हो, ठीक है। यहाँ से आपको एप्लीकेशन आईडी है वो पूरे अपने फॉर्म जो है वो फिलअप किया है आपने, यहाँ से आपको मिल जाएगा। इसके अलावा आप यहाँ पर जाओगे गेट एडमिट कार्ड, तो यहाँ से भी आप इसको सिलेक्ट कर सकते हो। तो आपको समझ में आ गई होगी मेन मेन चीज़ें जो मैंने आपको बताई है वो सभी चीज़ें आ गई। आप इस मेथड के थ्रू भी आप लिंक कर सकते हो, लेकिन यहाँ से आप इस मेथड के थ्रू आप जैसे ही करते हो तो यहाँ भी आपको ये पोर्टल खुल रहा है। अभी कुछ हो सकता है थोड़ी देर पहले इसमें एरर आ रहा था, तो आप दोनों मेथड से कर सकते हो। आरपीएससी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पे जो लिंक दिया गया है इस लिंक के थ्रू भी आप जा सकते हो और अपनी जो एस एस ओ I D है उसके थ्रू भी आप अपना यहाँ पर एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। नहीं समझ में आता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, तो किस प्रकार से आप अपने आईडी है वो लॉगिन कर सकते हो। Thank you friends.